Hey guys, my name is Virendra Singh, welcome to the particularly channel. Hope कि आप सब लोग ठीक होंगे। आप लोग जुड़े हुए इस यूट्यूब चैनल के साथ। प्रायोरिटाइज कैसे सेट करें, एक बड़ा सवाल आता है कि अगर आपके पास प्रायोरिटीज है, आपके पास काम के बहुत सारे लिस्ट है, तो उनको प्रायोरिटाइज कैसे करें, ठीक है ना। कैसे जो है प्रायोरिटाइज को कर, आपने काम को प्रायोरिटाइज करना है ताकि आपका जो टाइम है वो प्रॉपर मैनेज हो। प्रायोरिटी सेट करने के लिए जो है प्रायोरिटीज कैसे सेट करें उसी के ऊपर आज बात करने वाला हूं। प्रायोरिटीज के लिए जैसे बात फॉर एग्जांपल के मेरे पास कई सारे काम आ सकते हैं। एक काम हो सकता है ए, एक काम हो सकता है बी, एक काम हो सकता है सी, एक काम हो सकता है डी। फॉर एग्जाम्पल मुझे पेपर लिखना है, मुझे नोट्स बनाने हैं, मुझे क्लास लेना है, दोस्त के साथ मीटिंग भी करनी है। इन सभी चीजों के ऊपर जब बात की जाएगी तो प्रायोरिटी सेट होगा कैसे, ए बी सी डी के ऊपर जब हम बात करेंगे। इसके पीछे एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा अप्रोच किसी ने दिया था, उस अप्रोच का नाम है एक दैट इज आइजनहोवर मैट्रिक्स, जिसको हम बोलते हैं प्रायोरिटी मैट्रिक्स। क्या है? आइजनहोवर मैट्रिक्स, जिसको बोला जाता है प्रायोरिटी मैट्रिक्स। इस प्रायोरिटी मैट्रिक्स को क्रिएट किया जाता है कि किसी भी काम को वो कितना इंपॉर्टेंट है और कितना अर्जेंट है। वो अर्जेंट है और इंपॉर्टेंट है, इसी बेसिस पे जो है उसको डिसाइड किया जाता है। अब हो सकता है कि कोई ऐसा काम हो, ठीक है ना, कोई ऐसा काम हो जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो और बहुत ही ज्यादा अर्जेंट हो। हो सकता है कोई ऐसा काम हो जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो और बहुत ही ज्यादा कैसा हो, अर्जेंट हो। तो बहुत ही ज्यादा अर्जेंट है और बहुत ही ज्यादा जो है इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल के तौर पे ले लेते हैं, जैसे मेरा क्लास लेना अर्जेंट भी है, तुरंत लेना पड़ेगा जिस टाइम पे है, इंपॉर्टेंट भी है। तो जो काम आपके अर्जेंट है और इंपॉर्टेंट है, अर्जेंट भी है और इंपॉर्टेंट भी है, जो काम आपके अर्जेंट भी है और इंपॉर्टेंट भी है, उस काम को पहले करिए, डू फर्स्ट. अर्जेंट भी है, इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। कोई भी काम आपके पास जितने भी काम है उनको इसी कैटेगरी में अर्जेंट है इंपॉर्टेंट होगा, या तो इंपॉर्टेंट अर्जेंट नहीं होगा इंपॉर्टेंट होगा, या तो अर्जेंट होगा लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं होगा, और या तो फिर आपका ना ही अर्जेंट होगा ना ही इंपॉर्टेंट होगा। <clears throat> यही हो सकता है। अर्जेंट भी है इंपॉर्टेंट भी है, अभी करना है, तुरंत करना है। हो सकता है कि कोई काम जो है अर्जेंट आपका हो, ठीक है ना, लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं है। अर्जेंट तो हो सकता है लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं हो सकता। ऐसे काम को डेलीगेट करिए। डेलीगेट करने का मतलब किसी की मदद ले लीजिए कि भाई ये काम कर देगा क्या, दोस्त को फोन कर लीजिए, ये काम इंपॉर्टेंट नहीं है करवा लीजिए अगर कोई और कर सकता है, या तो अगर कोई और नहीं कर सकता तो इस काम को कब करिए, बाद में।
एग्जाम्पल के तौर पे पीपीटी बनाना, मेरे क्लास के लिए मैं पीपीटी बना रहा हूं, हो सकता है कि मुझे अभी क्लास भी लेना है और वहीं पे पीपीटी भी बनाना है। पीपीटी बनाना अर्जेंट है क्योंकि अगली क्लास है, लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं है। मतलब इंपॉर्टेंट का मतलब लो इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगली क्लास में अभी तुरंत नहीं चाहिए। अर्जेंट तो है, जरूरी है, तुरंत चाहिए, लेकिन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। या इस तरीके से भी बोल सकते हैं, दूसरा एग्जाम्पल ले सकते हैं कि मम्मी ने फोन किया कि बेटा मैं यहाँ पे हूं, यहाँ से कोई कैब नहीं मिल रही, मुझे घर छोड़ दो। एक इंपॉर्टेंसी है नो डाउट, बट अर्जेंट है, तो मैं दोस्त को बोला जो करीब है भाई तरह से मम्मी को घर छोड़ देना, ठीक है। तो ये चीज जो है इस कैटेगरी में फॉलो अप करेंगे, इसको बाद में कर सकते हैं, किसी की मदद ले सकते हैं। तीसरी कैटेगरी आती है दैट कोई काम इंपॉर्टेंट तो होगा लेकिन अर्जेंट नहीं होगा। ये काम इंपॉर्टेंट है लेकिन अर्जेंट नहीं, तुरंत नहीं करना है, बाद में भी कर सकते हैं। ऐसे काम को do next, do first, first, do first कौन होगा जो इंपॉर्टेंट है और अर्जेंट है। Do next कौन होगा जो कि इंपॉर्टेंट है लेकिन अर्जेंट नहीं है, और जो अर्जेंट है लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं है वो बाद में करिए, और जो ना ही अर्जेंट है और ना ही इंपॉर्टेंट है उसको करना ही नहीं है। जैसे दोस्त ने कहा भाई ब्रेकअप हो गया बैठते हैं, ना अर्जेंट है ना ही इंपॉर्टेंट है। ऐसे बहुत सारे काम है। इंस्टाग्राम पे रील्स देखना ना ही अर्जेंट है ना ही इंपॉर्टेंट है, नहीं करना है। तो एक टाइम पे आपके पास अगर चार काम हो तो इन चारों से डिसाइड करना है कि वो क्या है, अर्जेंट वर्सेस इंपॉर्टेंट, कि वो अर्जेंट हो सकता है और इंपॉर्टेंट भी हो सकता है। वो अर्जेंट होगा वो लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं होगा, इंपॉर्ट अर्जेंट नहीं होगा तो इंपॉर्टेंट होगा, और या तो दोनों नहीं होगा। ये सबसे पहले करिए, फिर ये करिए, फिर ये करिए, ऐसे प्रायोरिटाइज कर दीजिए अपने टास्क को, ठीक है। समझ में आ गया कैसे बात करने की कोशिश करी? यही आपको अगर अप्लाई कर दे अपने काम में, डेली शेड्यूल्स में, तो आपका जो काम है एक टाइम पे अगर चार टास्क भी है तो भी आप उसको सिक्वेंसली मैनेज कर पाएंगे, और मैनेज कर पाएंगे तो डेफिनेटली आपके लिए काफी हेल्पफुल होगा। मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care. ये वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट बॉक्स में भी जरूर बताइएगा। All the best.